तो आज हम आपके अपने english baba चैनल में पढ़ने वाले हैं मॉडल्स। और अगर मैं मॉडल्स की बात करूं तो मॉडल्स बेसिकली होते हैं दस। कौन कौन से? Can, could, will, would, shall, should, may, might, ought to और मस्ट। तो ये हो गए दस मॉडल्स। अब मैं आपको ये बताऊं कि भैया इनका यूज होता कैसे है, उससे पहले मैं बताऊंगा कि इंग्लिश ग्रामर में इनका काम क्या है, what is the function of modals. देश के प्रधानमंत्री मोदी जी का एक प्रोग्राम आता है मन की बात। मोदी जी मन की बात में क्या करते हैं, आकाशवाणी और दूरदर्शन के थ्रू अपने दिल की बातों को, अपने मन की बातों को शेयर करते हैं, साझा करते हैं अपने श्रोताओं के साथ। ऐसे ही स्पीकर क्या करता है, मॉडल वर्ब्स का यूज करता है अपने दिल की बात कहने के लिए। अब आप कहोगे एग्जाम्पल देके बताओ, यार अगर स्पीकर को अपनी कोई ख्वाहिश बतानी है, अपनी कोई इच्छा बतानी है, या किसी से किसी काम को करने की परमिशन लेनी है, या सामने वाले को उसकी जिम्मेदारी का एहसास कराना है, या सामने वाले को कोई सलाह देनी है, या सामने वालों को उसकी काबिलियत बतानी है, उस केस में वो यूज करता है मॉडल वर्ब्स का। अब मैं आपको कुछ एग्जाम्पल देके समझाता हूं। अब आपके सामने तीन एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं। May I come, may I come in sir, you should obey your parents, I can speak English. यार जब आप स्कूल में होते हो और डोर पे खड़े होते हो तो टीचर को क्या बोलते हो? May I come in sir, sir क्या मैं अंदर आ जाऊं या क्या मैं अंदर आ सकता हूं। तो यहां देखो मॉडल वर्ब किसका यूज हुआ है, मे का यूज हुआ है। और मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था परमिशन के लिए, समझ में आ गया, permission. You should obey your parents, तुम्हें अपने मम्मी पापा का कहना मानना चाहिए। यहां पे स्पीकर क्या कर रहा है, सामने वाले को उसकी जिम्मेदारी का एहसास दिला रहा है, एक एडवाइस दे रहा है, ठीक है। मॉडल वर्ब यूज हुई should. I can speak English, मैं इंग्लिश बोल सकता हूं। यहां स्पीकर अपनी एबिलिटी दिखा रहा है, अपनी काबिलियत बता रहा है, एक कैपेसिटी बता रहा है। और मॉडल कौन सा यूज कर रहा है, can. तो आपको अगर इतनी बात क्लियर हो गई तो अब हम आगे बढ़ेंगे और एक एक करके सीखेंगे मे का यूज कैसे होता है, can का यूज कैसे होता है और दूसरे मॉडल वर्ब्स का यूज कैसे होता है। बने रहना इस वीडियो के साथ। वीडियो के लास्ट में वादा है मेरा, अगर पूरी वीडियो देख ली आपने तो आपको मॉडल सिखाने की जिम्मेदारी english baba की है। तो अब हम सीखेंगे हमारा जो पहला मॉडल है वो है मे। उसका यूज होता कैसे है? उसका यूज होता है परमिशन के लिए, पॉसिबिलिटी के लिए, विश या ब्लेसिंग्स के लिए। एक एक करके समझते हैं।
परमिशन का मतलब है अनुमति लेने के लिए फॉर्मली, जैसे हमने बात की थी अपने टीचर से परमिशन लेना या किसी ऑफिसर से परमिशन लेना, किसी अपने सीनियर से फॉर्मली परमिशन लेने के लिए किसका यूज होगा? मे का यूज होगा। जैसे हमने यूज किया था may I come in sir, क्या मैं अंदर आ सकता हूं। मान के चलो एक बच्चा यानी एक स्टूडेंट अपने टीचर के साथ है, टीचर के पास पानी की बॉटल है, वो पानी पीना चाहता है, तो वो क्या वर्ड का यूज करेगा? May. May I drink water from your water bottle, sir या मैम क्या मैं आपकी वाटर बॉटल से पानी पी सकता हूं। अगर आप कभी किसी होटल वगैरह गए हो, वहां पर रिसेप्शनिस्ट बैठी होती है, वो आपसे पूछती है मे I help you, क्या मैं आपकी हेल्प कर सकती हूं। दूसरा देखो पॉसिबिलिटी के लिए, संभावना। अब ये क्या होता है पॉसिबिलिटी? यार जैसे कभी कभी बादल हो गए तो हमारे घर वाले कहते हैं यार आज ना बारिश हो सकती है। अब मुझे एक बात बताओ कि बारिश का होना या ना होना निश्चित है क्या? भाई हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। तो देखो यूज देखो, it may rain today, आज बारिश हो सकती है। मैं पार्टी कर रहा था अपने दोस्तों के साथ, मैंने देखा मेरे सारे दोस्त नहीं आए, दीपक नहीं आया। तो मैंने दूसरे दोस्त से यानी सोहन से पूछा, यार ये बता मुझे कि वो क्यों नहीं आया दीपक। तो दीपक सोहन ने कहा यार दीपक की ना मम्मी की तबीयत खराब है, अगर वो ठीक हो गई तो वो आ सकता है, नहीं तो नहीं आ सकता। मतलब वो आ भी सकता है और नहीं भी। तो अब यहां पे क्या है, पॉसिबिलिटी है, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता। बारिश की तरह बारिश आ भी सकती है और नहीं भी आ सकती। तो इंग्लिश क्या बनेगी, दीपक मे कम। यहां पे मे आया, यहां पे। अब देखो विश या ब्लेसिंग्स, कभी कभी हम सामने वाले को दुआ देते हैं, विश करते हैं उसके लिए, जैसे कि मे you live long, ईश्वर तुम्हें लंबी आयु प्रदान करे। May his soul rest in peace. कभी कभी जैसे कोई मर गया, कोई मर गया तो हम कहते हैं कि ईश्वर उसकी आत्मा को शांति दे, May his soul rest in peace. अगर एक एक चीज ध्यान से, पूरे ध्यान से देख रहे हो, समझ रहे हो, तो मेरा वादा है वीडियो लास्ट तक देख लेना। तुम्हें आज मॉडल सिखाने की जिम्मेदारी english baba की है। और इस चीज का बेटा स्क्रीनशॉट ले लो मेरे भाई, स्क्रीनशॉट ले लो, मैं हट रहा हूं पीछे, पॉज करके यहीं पे स्क्रीनशॉट ले लो। मे का use, permission, possibility, wish, blessings, ये एग्जांपल्स। ठीक है जी, अब बढ़ रहा हूं आगे। तो अब हम बात करेंगे दूसरे मॉडल वर्ब जिसका नाम है can. Can का यूज कैसे होता है? Can का यूज होता है, पहला जो यूज हुआ है, मेन जो यूज है वो होता है कैपेसिटी के लिए, काबिलियत के लिए। और जो दूसरा यूज होता है वो होता है परमिशन लेने या परमिशन देने के लिए। अब आप कहोगे english baba अभी थोड़ी देर पहले आपने कहा था परमिशन का यूज हम मे के लिए करते हैं, may I come in sir. हाँ यार मैंने कहा था, मैं अपनी बात पे हूं, लेकिन मैंने एक बात और कही थी कि जब भी कभी फॉर्मल सेंस में टीचर के साथ, ऑफिसर के साथ, ठीक है, तब उस केस में मे का यूज होगा। लेकिन अगर इनफॉर्मल सेंस में यूज होता है, दोस्तों के साथ यूज होता है, तब can का यूज होगा। अब हम इन दोनों के यूज देखते हैं। जैसे कैपेसिटी, आपकी काबिलियत बताने के लिए, Sita can cook tasty food. अब सेंटेंस कह रहा है कि भैया जो सीता है ना वो बहुत टेस्टी खाना बना सकती है, तो हमें इस वाले can say क्या पता चल रहा है कि सीता के अंदर काबिलियत है, वो इस काम को कर सकती है। I can speak English, मैं इंग्लिश बोल सकता हूं, तो ये मेरी क्या है, काबिलियत है। I can speak English. I can not play cricket, मैं क्रिकेट खेल नहीं सकता, तो यानी कि मेरी काबिलियत नहीं है क्रिकेट खेलने की। अब देखो कंफ्यूज मत होना, ये मत सोचना कि सर अभी तो आप कह रहे थे खाली काबिलियत, यार ये बस इसका एक नेगेटिव है। या तो ये काम मैं कर सकता हूं, या तो सीता अच्छा खाना बना सकती है, Sita can cook tasty food, या Sita can not cook tasty food. या तो I can speak English या I can not speak English, या तो मैं इस काम को कर सकता हूं या मैं इस काम को नहीं कर सकता। अब आते हैं दूसरे पॉइंट पे, परमिशन वाले की तरफ। अब यार जब मैंने कहा था जब अपने बड़े से, टीचर से या फॉर्मल लोगों के साथ जब परमिशन लोगे तब तो मे का यूज करोगे, लेकिन अगर आप स्टूडेंट लाइफ में होगे, अगर आपको अपने दोस्त से पेन लेना है, कभी कभी आपका पेन खत्म हो जाता है, तो यार उससे आप ये कहते हो may I take your pen, ऐसे कहते हो क्या आप? उससे ऐसे बात करते हो, भाई पेन दे दे यार अपना, ऐसी तो कहते हो भाई यार अपना पेन दे सकता है मुझे, तो can I take your pen. अब आप परमिशन तो ले रहे हो अपने दोस्त से, लेकिन परमिशन फॉर्मल नहीं है। वो कहता है हाँ यार चल यार ले ले यार ले ले, you can take my pen. समझ में आया? आपका एक दोस्त आया, अचानक से वो नई बाइक लेके आया या कार लेके आया, आपने कहा भाई तेरी कार चला लूं यार, भाई तेरी कार चला लूं, इंग्लिश क्या बनेगी? Can I drive your car. समझ में आ गया? मैंने यहां पे मे का यूज नहीं किया, मैंने यहां पे यूज किया है can का, क्योंकि आप जो परमिशन ले रहे हो वो अपने दोस्त से ले रहे हो, अपने टीचर से नहीं ले रहे। बस इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो अभी, can, capacity, permission और ये सारे एग्जाम्पल्स। मैंने वादा किया था आपसे, बने रहोगे इस वीडियो के साथ तो ऐसे ऐसे चुटकियों में आपको पूरे मॉडल समझा दूंगा। तो अगला जो हमारा मॉडल है वो है कुड. और कुड का यूज कैसे होता है? पोलाइट रिक्वेस्ट करने के लिए, किसी से बहुत ही प्यार से, बहुत ज्यादा हम्बली कोई रिक्वेस्ट करने के लिए, क्या आप ये वाला काम कर दोगे, क्या आप ये दरवाजा बंद कर दोगे, उस केस में हम यूज करेंगे कुड का। अब मैं आगे उसका एग्जाम्पल समझाऊं, आपको एक छोटी सी क्लिप दिखाऊंगा। एक मूवी आई थी तारे जमी पर आमिर खान की, जिसमें आमिर खान जब उसके घर जाता है तो देखो क्या कहता है।
Could I have some water, please?
तो अब आपने देखा कि आमिर खान ने क्या कहा, could I have some water please, क्या मुझे थोड़ा सा पानी मिलेगा, रिक्वेस्ट की है। ऐसे ही देखो, could you please shut the door, क्या आप प्लीज दरवाजा बंद कर दोगे। यहां ऑर्डर नहीं दे रहा, ओ भाई दरवाजा बंद कर दे, ना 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 ना, रिक्वेस्ट कर रहा है प्यार से। Could you please shut the door, क्या प्लीज यार दरवाजा बंद कर दोगे। Could you please sit down, मान के चलो आप कोई चीज देख रहे हो और सामने कोई खड़ा हो गया या मूवी थिएटर में गए हो कोई, आप उससे प्यार से करें भाई बैठ जा यार दिख नहीं रहा, क्या आप प्लीज बैठ जाओगे। Could you please sit down. Could you lend me ten rupees, क्या यार तुम मुझे दस रुपए उधार दे सकते हो। कुड, ठीक है, कंफ्यूज मत होना, ये रिक्वेस्ट हो रही है पोलाइटली, ठीक है जी। अब बात करेंगे कुड का जो सेकंड यूज है वो कैसे होता है, एबिलिटी इन the past. ध्यान देना इस टॉपिक पे, एबिलिटी इन the past. अगर एबिलिटी प्रेजेंट में है तो तो यार can का यूज कर रहे हो, मैं इंग्लिश बोल सकता हूं, I can speak English. लेकिन अगर मैं मुझे ये कहना है मैं इंग्लिश बोल सका, पास्ट की बात, तो मैं कहूंगा I could speak English. कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। I could run a mile in childhood. Suppose करो कोई पापा हैं अपने बच्चों से बात कर रहे हैं, उनके बच्चे बिल्कुल भी ना एक्सरसाइज नहीं करते, दौड़ते नहीं है, थक जाते हैं जल्दी। तो जो पापा हैं अपने बच्चों से कह रहे हैं जब मैं छोटा था ना, जब मैं बचपन में था ना, तो मैं एक मील दौड़ सकता था। I could, तो यानी कि वो बात तो बता रहे हैं, एबिलिटी तो है, लेकिन वो कब की एबिलिटी है, पास्ट की। दूसरा देखो, Sohan could not speak English in interview. भाई हमने पूछा भाई सोहन तेरा सोहन का इंटरव्यू मतलब क्रैक क्यों नहीं कर पाया, क्यों उसे जॉब नहीं मिली। हमें पता चला यार वो ना सब कुछ तो सही था भाई, लेकिन ना वो इंग्लिश नहीं बोल पाया, इंग्लिश नहीं बोल सका। अब आप कहोगे एबिलिटी, तो उसकी जो एबिलिटी थी वो इंग्लिश बोलने की नहीं थी पास्ट में। सोहन could, could not, देखो नॉट से कंफ्यूज मत होना, मैंने पहले भी आपको कैन वाला एग्जांपल दिया था, Sita can cook tasty food या Sita can not cook tasty food, ठीक है। तीसरा एग्जांपल देखो, I could not find pizza shop last night. एक आदमी नई नई जगह गया था, उसका पिज्जा खाने का मन किया, रात में उसे कोई मिला नहीं, उसे रात को, पिछली रात को उसने ढूंढने की कोशिश की पिज्जा की दुकान, लेकिन उसे नहीं मिली। क्या कह रहा है वो, I could not find, मैं नहीं ढूंढ सका, मुझे नहीं मिली कोई शॉप, कौन सी, पिज्जा की, लास्ट नाइट। अब अगर तीसरा यूज दिखाऊं आपको कुड का, तो वो है नरेशन में। अब यार मैंने नरेशन के ना दो पार्ट ऑलरेडी बना चुके बना चुका हूं, पार्ट वन और पार्ट टू। तो नरेशन अगर आप जानते हो, जिसे डायरेक्ट इनडायरेक्ट भी बोलते हैं, तो रिपोर्टिंग वर्ब अगर पास्ट में होती है तो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस बदलता है। अभी इस वीडियो में मैं नरेशन की बात नहीं करूंगा, लेकिन डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, देख लेना। यहाँ पे मैं एक डायरेक्ट ले लिया है, Ram said to Meera I can speak English. Ram ने मीरा से कहा कि मैं इंग्लिश बोल सकता हूं, तो हम सीख रहे हैं कुड का use. Ram told Meera that he could. Ram ने मीरा से कहा कि वो इंग्लिश बोल सकता है। अब कैन का can convert हो गया कुड में, तो ये वाला यूज और होता है। हो सकता है अभी आपको ये वाला कुड का यूज नरेशन में अच्छे से समझ में ना आए। अगर आपको ये यूज अच्छे से समझना है तो उसके लिए मेरी नरेशन वाली वीडियो देखो आप। ओके, इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप। Could polite request, ability होती है पास्ट में और नरेशन में। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। जो नेक्स्ट मॉडल वर्ब है वो है शुड और मस्ट। अब आपको लग रहा होगा english baba अभी तक तो एक एक करके पढ़ा रहे थे, अब दो क्यों? वो इसलिए क्योंकि शुड का मतलब भी हिंदी में होता है चाहिए और मस्ट का मतलब भी होता है चाहिए। लोगों को ना कंफ्यूजन होती है, लेकिन मैंने आपसे वादा किया था पूरी वीडियो देखोगे कंफ्यूजन कर दूंगा खत्म। तो सबसे पहले शुड का यूज देखो यार। शुड का यूज होता है जब भी कभी सलाह दी जाती है। क्या दी जाती है? सलाह या एडवाइस। देखो, you should go home now. For example रात हो गई, मैं ट्यूशन पढ़ा रहा हूं, तो मैंने बच्चों से कहा यार अब घर जाओ, अब, अब अपन कल पढ़ेंगे, अब तुम्हें घर जाना चाहिए। You should go home now. Easy है, मैंने उन्हें advice the. Second, you should speak English. अब बच्चे हैं, मैं टीचर हूं, तो मैं उन्हें सिखाता हूं बेटा देखो अभी से ना इंग्लिश बोलना शुरू करो। तुम ना तुम लोग क्या करते हो, केवल प्रिंसिपल को देखा और इंग्लिश बोलना चालू कर देते हो, और जैसे ही प्रिंसिपल मैम गए तुम ना इंग्लिश बोलना बंद कर देते हो। आपको बेटा इंग्लिश बोलनी चाहिए। You should speak English. क्या दी मैंने? एक सलाह दी उन्हें। Should I buy a car. मैं अपने दोस्त के साथ बैठा था, मैं अपने दोस्त के साथ बैठा था, मैंने उससे कहा यार एक बात बता, क्या कार ले लूं या ना लूं। अब देखो मैं उससे सलाह मांग रहा हूं, should I buy a car. Clear है? शुड के बाद अब बात करूंगा आपसे मस्ट की। शुड में आपको क्या सिखाया भाई, नॉर्मली सलाह दी जाती है, तुम्हें अब जाना चाहिए, तुम्हें ये काम करना चाहिए, तुम्हें ये काम नहीं करना चाहिए, क्या मैं ये काम कर लूं। लेकिन मस्ट में क्या है कि ये कहा जाता है कि भाई तुझे ये काम करना ही चाहिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल मम्मी पापा रोज अपने बच्चों को कहते हैं कि यार पढ़ लो, तुम्हें पढ़ना चाहिए, you should study. लेकिन मान के चलो कल पेपर है, कल इंग्लिश का पेपर है, तो पेरेंट्स क्या कहेंगे, you must study English today. भाई आज तो पढ़नी चाहिए तुझे, कल तेरा पेपर है, फेल हो जाएगा। तो यानी कि किसके लिए यूज होगा, जब फाइनली ऐसी मजबूरी आ गई है कि अब तो ये काम करना ही पड़ेगा, या स्ट्रॉन्ग ऑब्लिगेशन या ड्यूटी आई हो, या प्रोबेबिलिटी। अब प्रोबेबिलिटी को देख के संभावना मत लगाना, यह है कर्तव्य कि उसकी ये ड्यूटी बनती है। कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे you must study today, ये एग्जाम्पल मैंने आपको पहले ही दे दिया कि भैया कल तेरा पेपर है, आज पढ़ ले, तुम्हें आज पढ़ना चाहिए, must. You must not eat junk food while you are suffering.
अब अक्सर लोग ये कहते हैं कि we should not eat junk food, हमें बाहर का बर्गर पिज्जा वगैरह ये सब जंक फूड नहीं खाना चाहिए। लेकिन अगर कोई आदमी बीमार है तो तो उस टाइम पे बिल्कुल नहीं खाना चाहिए भैया, ये तो तुम्हारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज्यादा खराब है। तो अब हमने मस्ट का यूज किया है, कब? जब आदमी बीमार है। समझ में आ रहा है शुड में और मस्ट में अंतर? शुड में क्या है, जनरली सलाह दी जा रही है, और मस्ट के अंदर क्या है, भाई ये काम करना ही नहीं है या ये काम करना ही है। A teacher must teach about manners. अब देखो ड्यूटी वाली बात आ गई। एक टीचर को, जैसे मैं टीचर हूं तो मैं आपको पचास बातें सिखाऊंगा, लेकिन क्या कह रहा है, उसे ए बी सी डी सिखानी चाहिए, उसे पचास काम सिखाने चाहिए, लेकिन एक काम अपने बच्चों को सिखाना चाहिए, वो है तहजीब यानी कि मैनर्स। तो अ टीचर मस्ट। फोर्थ देखो कर्तव्य, his mother is not well, he must be at home. भाई एक लड़का जिसकी मम्मी बीमार है, जिसकी मम्मी परेशान है, घर पे है, तो उस लड़के को बाहर दोस्तों के साथ मौज मस्ती करनी चाहिए या कहाँ होना चाहिए? उसे अपनी मम्मी के साथ होना चाहिए। His mother is not well, he must be, अब उसे कहाँ होना चाहिए? He must be at home. अब इस बात की इंग्लिश हिंदी थोड़ा अलग तरीके से भी समझो। मान के चलो आ, यहां पे एक लड़का आने वाला था, वो यहां पे आया नहीं। दूसरी तरह से इसकी हिंदी समझा रहा हूं आपको मैं। तो मैंने कहा यार मुझे ना ये पता चला था उसकी मम्मी बीमार है, तो इसका मतलब वो घर पे होगा। देखो थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा ये चीज समझने के लिए, तो भी इंग्लिश यही बनेगी, his mother is not well, he must be at home. वो यहां पे इसलिए नहीं है क्योंकि यार हमें पता चला था उसकी मम्मी बीमार है, वो कहां पे होगा? वो होगा घर पे। तो I hope कि जो शुड का और मस्ट की जो मैंने कंपैरेटिव स्टडी दी है आपको, वो आ गई होगी समझ में। और अब चलता हूं अपने नेक्स्ट मॉडल की तरफ। तो अब हम बात करेंगे अपने नेक्स्ट मॉडल की जो है would. अब would को समझने से पहले हम समझेंगे पास्ट टेंस ऑफ will है। जब मैंने आपको कुड पढ़ाया था तो मैंने आपको क्या कहा था, जो कुड है वो है पास्ट किसका, can का। ऐसे ही जो would है वो है पास्ट will का। अब इसका यूज कैसे होता है, पोलाइट रिक्वेस्ट करने के लिए। अब यार आप कहोगे पोलाइट रिक्वेस्ट, वो तो सर अभी आपने जब कुड का यूज पढ़ाया था तब भी कहा था क्या आप दरवाजा बंद कर दोगे, could you please shut the door. लेकिन इसमें रिक्वेस्ट के साथ साथ, प्यार से बोलने के साथ साथ सामने वाले की इच्छा भी जाहिर होती है। कैसे? जैसे आपके घर में मेहमान आए तो आपके पापा ने उनसे पूछा हाँ भाई क्या लेना पसंद करोगे। देखो प्यार से बात कर रहे हैं, नंबर एक बात पोलाइटनेस है, और दूसरी बात उनकी इच्छा जानने की कोशिश कर रहे हैं क्या लेना पसंद करोगे, ठंडा लोगे, गर्म लोगे, कोल्ड ड्रिंक लोगे या चाय लोगे, ठीक है। तो देखो what would you like to take, आप क्या लेना पसंद करोगे। दूसरा देखो पास्ट हैबिट, जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया था, हमारे पापा कहें मैं बचपन में कंचे खेलता था, मैं बचपन में कंचे खेलता था, I would play marbles. अब देखो, यानी कि वो काम आज की डेट में नहीं होता, पहले होता था। बचपन की आदत, पास्ट हैबिट, पास्ट मीन्स जो बीत गया। I would play marbles in childhood, ठीक है। थर्ड देखो, अनरियल सिचुएशन, ऐसी सिचुएशन जो रियल नहीं है, बस बेफालतू में बन रही है। अगर मैं मेहनत करता तो पास हो जाता, अगर मेरे पास पैसे होते तो मैं पेरिस जाता। अनरियल, जो कि रियल सिचुएशन नहीं है। I would go to Paris, मैं पेरिस जाता, if I had money, अगर मेरे पास पैसा होता। इनडायरेक्ट स्पीच, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कुड वाले यूज में, डायरेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन के यूज में, इसके लिए मैंने दो वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं, part one part two. She said, उसने कहा that she would sing a song, उसने कहा कि वो एक गाना गाएगी। इसका अगर मैं आपको डायरेक्ट बना के दिखाऊं तो ये बनेगा she said I will sing a song. She said that, यहां हो गया she would sing a song, ठीक है। I hope कि ये जो पूरी वीडियो थी मेरी मॉडल्स की, जिसमें मैंने आपको सारी चीजें इतने अच्छे से समझाई, I hope कि आपको ये मेरी मेहनत पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ, भाई बहनों के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ यार शेयर जरूर कर देना, और कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, और ये जरूर बताना मुझे कमेंट में कि आप कौन सी वीडियो और चाहते हो मुझसे, ताकि मैं आपके लिए इस तरह की वीडियो लेके आऊं। अगर आप हमारे साथ यानी english baba के साथ जुड़ना चाहते हो तो आप मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो। मेरा नंबर है eight zero five nine zero four double one four five, अस्सी पाँच सौ नब्बे चार सौ ग्यारह पैंतालीस। अब आपसे मिलूंगा नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।